Welcome back to my channel. आज की चर्चा में है 5 thing you can control every day. वह स्थान जहां हम अपने जीवन को बेहतर बनाने और खुद को सशक्त बनाने के तरीके तलाशते हैं। और आज का वीडियो उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करके हमारे दैनिक जीवन की जिम्मेदारी लेने के बारे में है जिन्हें हम नियंत्रित कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ एक मौलिक विचार साझा करना चाहता हूं जो हमारे दैनिक जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकता है, जिसे हम नियंत्रित कर सकते हैं। उस पर ध्यान केंद्रित करने की सिद्धांत। संदेह, अनिश्चितताओं से भरी दुनिया में इन नियंत्रित तत्वों को समझना और अपनाना हमारी मानसिकता और कल्याण में सकारात्मक बदलाव ला सकता है। पहला महत्वपूर्ण पहलू जिस पर हमारा नियंत्रण है वह है हमारा दृष्टिकोण। जीवन अप्रत्याशित क्षणों से भरा है, लेकिन इन चुनौतियों पर हमारी प्रतिक्रिया पूरी तरह से हमारी शक्ति में है। सकारात्मक दृष्टिकोण चुनकर हम लचीलेपन और आशावाद के साथ कठिनाइयों का सामना करने के लिए खुद को सशक्त बनाते हैं। हमारा नियंत्रण में दूसरा तत्व हमारा प्रयास है। बाहरी परिस्थितियों के बावजूद हम जो कुछ भी करते हैं उसमें अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करने की शक्ति रखते हैं। कार्य करने और उत्कृष्टता के लिए प्रयास करने की हमारी प्रतिबद्धता एक ऐसा विकल्प है जिसे हम प्रतिदिन चुनते हैं। तीसरा नियंत्रित तत्व है हमारे विचार। हमारा दिमाग शक्तिशाली उपकरण है जो हमारी वास्तविकता को आकार देता है। अपने विचारों को सतर्कता सचेत रूप से चुनकर हम एक सकारात्मक मानसिक वातावरण बना सकते हैं। आत्मसंदेह को आत्मविश्वास में बदलें और देखें कि यह चुनौतियों के प्रति आपकी धारणा को कैसे बदल देता है। चौथा पहलू है हमारे कार्य। हर दिन हमें सकारात्मक कार्य करने के अवसर प्रदान करता है, चाहे वह किसी ज़रूरतमंद की मदद करना हो, अपने लक्ष्यों के लिए काम या दयालु होके कार्य करना हो। हमारे कार्य हमारे चरित्र को आकार देता है और हमारे आसपास की दुनिया को प्रभावित करता है। आखिरकार हमारा अपनी प्रतिक्रियाओं पर नियंत्रित होता है। हालांकि हम अपने साथ होने वाली हर चीज़ को नियंत्रित नहीं कर सकते, हम यह नियंत्रित कर सकते हैं कि हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं। जीवन एक क्षणों की श्रृंखला है और उन क्षणों में हमारी प्रतिक्रियाएं हमारी यात्रा को परिभाषित करती है। सोच समझकर धैर्य के साथ जवाब देना चुनें। जैसा कि टिम टेबो ने एक बार कहा था, उस चीज़ के बारे में चिंता ना करें जिसे आप नियंत्रित नहीं कर सकते। हमारा ध्यान और ऊर्जा उन चीज़ों पर होनी चाहिए जिन्हें हम नियंत्रित कर सकते हैं। स्वभाव, प्रयास, फोकस, ये वो चीज़ें हैं जिन्हें हम नियंत्रित कर सकते हैं। ये चीज़ें हैं जिन्हें हम अपने जीवन में नियंत्रित कर सकते हैं। यह आपका अंतिम जागरूक कॉल होना चाहिए। बैठ जाओ, सहज हो जाओ, क्योंकि हम जीवन के बारे में कुछ भ्रम तोड़ने वाले जिनका उपयोग आप अपनी खुशी या सफलताओं की कमी को उचित ठहराने के लिए कर रहे हैं।
जीवन अपने आप में घटनाओं की एक श्रृंखला है जिसका आप एक के बाद एक सामना करते हैं और फिर मर जाते हैं। आपके जन्म के समय और जब आप ताबूत से टकराते हैं तब के बीच आपको जीवन में उन चीज़ों के बीच संघर्ष करना होगा जिन्हें आप नियंत्रित कर सकते हैं और जिन्हें आप नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। यदि इनमें से किसी भी संबंध में कुछ भी आपके लिए काम नहीं कर रहा है तो इसके लिए दोषी एकमात्र व्यक्ति आप ही हैं। बेशक परिस्थितियाँ अलग अलग व्यक्तियों में अलग अलग होती है, लेकिन हमने इस सूची को एक साथ रखा तो हमने उस विश्वव्यापी सत्य को रेखांकित किया जो हम सभी के भीतर रहते हैं। जब आपको बंदी नहीं बनाया जा रहा है या किसी कारण से आपसे आपके निर्णयों के आधार पर कार्य करने की क्षमता छीन ली गई है, तब तक आपके पास कोई बहाना नहीं है कि आपका जीवन कितना गंदा है, क्योंकि आपने सक्रिय रूप से इसी तरह बनाया है या इसे बेहतर बनाने के लिए कुछ नहीं किया, जो कि एक जैसी ही बात है। समझे, हमें चुनौतियों का सामना शालीनता से करने की अनुमति देती है। जैसे जैसे आप यहाँ से आगे बढ़ते हैं, मैं आपको इन पहलुओं पर विचार करने के लिए प्रोत्साहित करता हूँ। सकारात्मकता को चुनें, अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें, सकारात्मक विचारों का सोच रखें, जानबूझकर कार्य करें और जीवन की चुनौतियों को शालीनता से जवाब दें। हम जो नियंत्रित कर सकते हैं उस पर ध्यान केंद्रित करके हम खुद को पूर्ण और सशक्त जीवन जीने के लिए सशक्त बनाते हैं। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह अभी कितना मुश्किल लग सकता है। यहाँ कुछ चीज़ें हैं जिन्हें आप जीवन में नियंत्रित कर सकते हैं। mindset, मानसिकता से तात्पर्य उन दृष्टिकोणों और विश्वासों से है जो किसी व्यक्ति की स्वयं और दुनिया के बारे में धारणा को आकार देता है। सकारात्मकता मानसिकता रखने के लिए आशावादी विचारों को विकसित करना, चुनौतियों का सामना करने में लचीलापन और व्यक्तिगत विकास के लिए एक सक्रिय दृष्टिकोण शामिल है। उदाहरण के लिए, विकास की मानसिकता विकास करने से जीवन में अधिक लचीलापन और सफलता मिल सकती है। जब किसी असफलताओं का सामना करना पड़ता है तो विकास की मानसिकता वाले व्यक्ति इसे विफलताओं के बजाय सीखने और विकास के अवसर के रूप में देखते हैं। उदाहरण, जैसा कि फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने कहा था, कल के बारे में हमारी अनुभूति एक ही सीमा आज के बारे में हमारे संदेह होगा। नंबर 2, timemanagement. समय प्रबंधन समय का सबसे कुशल उपयोग करने के लिए किसी की गतिविधियों का योजना बनाने और व्यवस्थित करने की प्रक्रिया है। इसमें उत्पादकता को बढ़ाने और व्यक्तिगत और व्यावसायिक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्राथमिकताएं निर्धारित करना, कार्यक्रम बनाना और समय बर्बाद करने वाली गतिविधियों को ख़त्म करना शामिल है।
उदाहरण, प्रभावी समय प्रबंधन में कार्यों को प्राथमिकता देना, लक्ष्य सेट करना और पोमोडोरो तकनीक जैसी तकनीकों का उपयोग करना शामिल है ताकि उत्पादकता को अधिकतम स्तर तक बढ़ाया जा सके। जैसा कि विलियम पेनेंसे ने कहा था, समय वो है जिसे हम सबसे अधिक चाहते हैं लेकिन जिसका हम सबसे खराब उपयोग करते हैं। Number 3, health and habit. स्वास्थ्य संबंधी आदतें व्यक्तियों द्वारा अपनी शारीरिक भलाई के संबंध में किए जाने वाले दैनिक विकल्पों को शामिल करती है। इसमें संतुलित आहार बनाए रखना, नियमित व्यायाम करना, पर्याप्त नींद लेना और उन प्रथाओं को अपनाना शामिल है जो समग्र स्वास्थ्य और जीवन शक्ति में योगदान करता है। उदाहरण, नियमित व्यायाम, संतुलित पोषण और पर्याप्त नींद जैसी स्वास्थ्य आदतें स्थापित करने से समग्र कल्याण और दीर्घायु में योगदान मिलता है। जैसा कि जिम रोहन ने एक बार कहा था, अपने शरीर का ख्याल रखें, यह आपके रहने के लिए एकमात्र जगह है। Number 4, productivity. उत्पादकता उस योजना को संदर्भित करती है जिसके साथ कार्य और लक्ष्य पूरा होते हैं। इसमें संसाधनों की प्रभावी ढंग से प्रबंधन, ध्यान भंग को कम करना, स्पष्ट उद्देश्यों की स्थापना करना और कार्य के उच्च स्तर को बनाए रखते हुए अधिकतम उत्पादक के लिए रणनीति बनाना शामिल है। उदाहरण, उत्पादकता को बढ़ाने के लिए व्याकुलता को कम करना, स्पष्ट उद्देश्य निर्धारित करना और कार्य को छोटे टुकड़ों में विभाजित करके उत्पादकता में वृद्धि हासिल की जा सकती है। जैसा कि वाल्ट डिज्नी ने एक बार कहा था, शुरुआत करने का तरीका बातचीत का छोड़ना और कार्य को शुरू करना है। Number 5, attitude towards challenges. चुनौतियों का असफलताओं के सामने आने पर व्यक्ति का रवैया उसकी दृष्टिकोण और भावनात्मक प्रतिक्रिया को दर्शाता है। सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करने में चुनौतियों को विकास के अवसर के रूप में स्वीकार करना, लचीलेपन बनाए रखना और बाधाओं को दूर करने के लिए समस्याएं समाधान की मानसिकता अपनाना शामिल है। उदाहरण, चुनौतियों के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाने से बाधाओं को वृद्धि और विकासों के अवसर में बदला जा सकता है। जैसा कि स्टीव जॉब्स ने एक बार कहा था, महान काम करने का एकमात्र तरीका यह है कि आप जो करते हैं उसे प्यार करें। यदि आपने इसे अभी तक नहीं पाया है तो देखते रहें, समझौता ना करें। इन कंक्लूजन, हमारे भाग्य को आकार देने की शक्ति हमारे द्वारा प्रतिदिन चुने गए विकल्पों में निहित है। हम जो नियंत्रित कर सकते हैं उस पर ध्यान केंद्रित करके हमारा दृष्टिकोण, प्रयास, विचार, कार्य और प्रतिक्रियाएं, हम एक उज्जवल और अधिक उद्देश्यपूर्ण भविष्य की क्षमता को खोलते हैं। Thank you very much. अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगे प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।